हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नवीन और स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल tech vision में। दोस्तों, हमने daily fitter MCQ की एक नई सीरीज स्टार्ट की है जो कि आपको हर सुबह साढ़े चार बजे वीडियोस मिल जाएगी, लेकिन पिछले दो दिनों से वीडियोस नहीं मिल पा रही थी, किसी कारणवश से हमने अपलोड नहीं कर पाया था, तो इसके लिए क्षमा चाहते हैं। तो आज है हमारा डे टू का क्लास। मैं आपको बता दूं कि यदि आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram ग्रुप से जुड़कर इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन। आउटसाइड माइक्रोमीटर में डेटम लाइन और ग्रेजुएशन खाली स्थान पर आकलन करते हैं। ऑप्शंस हैं स्पाइंडल, बैरल, फ्रेम या एनविल। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बैरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्राई पेवेरियर के दो भाग हैं। The two parts of the tri square. Tri paverier tri square का ही हिंदी नाम है। ऑप्शंस है strength and blade, stick and plate, stock and blade, stock and wedge. यानी कि ट्राई स्क्वायर के दो भाग आपको बताने हैं। तो इसका सही आंसर होगा option number C, stock and blade. जो ट्राई स्क्वायर होता है वो आपका एल शेप का होता है, जिससे हम लोग किसी भी वर्कपीस का आप परपेंडिकुलर, स्क्वायरनेस या फ्लैटनेस चेक कर सकते हैं। तो ट्राई स्क्वायर का इस भाग को कहते हैं ब्लेड और इसे कहते हैं स्टॉक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, माइक्रोमीटर में 0.03 नेगेटिव एरर है। यदि माइक्रोमीटर में 40.53 करेक्ट रीडिंग है तो सही पाठन क्या है? दोस्तों दो तरह का एरर होता है, एक होता है पॉजिटिव एरर और एक होता है नेगेटिव एरर। तो यहाँ पे बताया गया है नेगेटिव एरर। नेगेटिव एरर का मतलब है कि माइक्रोमीटर ऑलरेडी 0.03 कम दिखा रहा है, तो सही रीडिंग जो होगा हमारा 0.03 अधिक होना चाहिए। तो इसीलिए जब रीडिंग जो शो कर रहा है 40.53 ऑलरेडी हमारा कम है, तो हम नेगेटिव में क्या करेंगे, उस पर ऐड करेंगे, तो हमारा होगा 40.56, 40.56। यदि पॉजिटिव एरर है तो पॉजिटिव एरर का मतलब है कि हमारा जो टूल है मेजरिंग टूल वो अधिक शो कर रहा है, उस केस में सही रीडिंग कम होना चाहिए, कम होगा। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसका सही आंसर होगा option number B 40.56। Next question है क्वेश्चन नंबर फोर, जब खालिस्तान का बना वर्कपीस को ड्रिलिंग करते हैं तो किरासन तेल का उपयोग शीतलन के रूप में होता है। शीतलन यानी कि कूलेंट के रूप में होता है। तो किरासन यानी कि मिट्टी के तेल किस धातु पर प्रयोग में लाया जाता है? ऑप्शन है ब्रास, ब्रॉन्ज, एल्युमिनियम या रोट आयरन। तो इसका सही आंसर होगा option number C, aluminium.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राइंडिंग व्हील पर निम्न में से कौन सा बॉन्ड सामान्यतः प्रयोग में लाया जाता है? तो ग्राइंडिंग व्हील पर कौन सा बॉन्ड प्रयोग में लाया जाता है? बॉन्ड जो होता है वो छोटे छोटे अब्रेसिव को पकड़ने का, बॉन्डिंग करने का काम करता है। तो ऑप्शंस है विट्रीफाइड, रबर, शेलैक या सिलिकेट। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सिलिकेट। सामान्यतः यही आपका हर ग्राइंडिंग व्हील में आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, नीचे दिए गए आरेख में खराद द्वारा किए जा रहे कार्य को पहचानें। खराद यानी कि लेथ, लेथ मशीन में कौन सा ऑपरेशन किया जाता है? ऑप्शन है नर्लिंग, आइडेंटिंग, स्केचिंग या पैटर्न मेकिंग। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि नर्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, नीचे दिए गए आरेख में गेज को पहचानें। कौन सा गेज है? फिगर यहाँ पे दिया गया है, उस फिगर को आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सा गेज है। तो इसका ऑप्शन है standard gauge, wire gauge, depth gauge या ड्रिल गेज। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि वायर गेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, निम्न में से कौन अर्ध तरल स्नेहक का उदाहरण है? तो अर्ध तरल यानी कि सेमी लिक्विड। ऑप्शन है ग्रेफाइट, ग्रीस, लेड या कैस्टोर। तो इसका सही आंसर होगा option number B grease. Grease जो होता है सेमी लिक्विड में आता है, ग्रेफाइट आपका सॉलिड में आता है और ये दोनों आपका लिक्विड आपका यहाँ पे स्नेहक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, लगभग सभी मशीनिंग कार्यों में कौन सा कटिंग ऑयल प्रयोग में लाया जाता है? तो ऑप्शन है soluble oil, water, compressor air या मिट्टी का तेल। तो लगभग सभी कटिंग ऑपरेशन में आपका सोल्यूबल ऑयल का प्रयोग सामान्यतः प्रयोग में लाया जाता है। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, यह एक प्रकार का कागज होता है जिसे कठोर और खुरदरे सतहों को चिकना बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है, इसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है rigid paper, tough paper, hard paper या एमरी पेपर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एमरी पेपर। अब देखते हैं आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे. ये जो क्वेश्चन है आपको हमारे कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। तो क्वेश्चन है कि V block is use to hold round bar, it has a V groove which is usually, यानी कि जो आपका भी ब्लॉक होता है उसका प्रयोग तो हम लोग राउंड बार को होल्ड करने के लिए करते हैं, लेकिन आपको बताना है कि उसका जो एज होता है, जो भी ग्रुप होता है वो आपका कितने डिग्री एंगल का होता है। ऑप्शन है thirty degree, sixty degree, ninety degree या वन ट्वेंटी डिग्री। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और पिछले वीडियो का हमारा previous question of the day था, औजार की लाइफ खाली स्थान के साथ बढ़ता है। ऑप्शन है कटिंग एज एंगल बढ़ाने पर, नोज एंगल को घटाने पर, साइड रेक एंगल को घटाने पर या साइड रेक एंगल को बैक रेक एंगल को घटाने पर। तो इसका सही आंसर होगा option number A, cutting edge angle को बढ़ाने पर हमारा जो टूल होता है उसका लाइफ बढ़ता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का Video. Video कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस तरह के वीडियोस हमारे हर सुबह साढ़े चार बजे अपलोड हो जाती है, तो हमारे चैनल के साथ बने रहें और अपने एग्ज़ाम को बेटर बनाएं। तो मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक के लिए जय हिंद।